उसको। और पक्का वो मेरे देख के एकदम रोने वाली है इमोशनल होने वाली है। तो आ, थोड़ा सा जाके प्यार करेंगे तो उसको हिम्मत आएगा।
हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को मोस्ट वेलकम है Aditya and Ajay channel blog पे। आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ राहुल भाई के साथ साथ मेरा भी चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। तो राहुल भाई का ना मैं एक वीडियो देख रही थी, उसमें राहुल भाई बोल रहे थे मैं आज ना बहुत ज़्यादा ही खुश हूँ, बहुत ज़्यादा, मतलब बहुत ज़्यादा। और इसका खुशी का राज है जो कि मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो राहुल भाई बोल रहे थे कि mumpi और बाबू अच्छा है, हेल्दी है और बहुत जल्द घर आने वाला है। एक ए, एक दिन या दो दिन के अंदर घर वापस आ जाएगी mumpi और बाबू। और सबसे गुड न्यूज़ ये है, सबसे बड़ी बात ये है कि बेबी को ना इंफेक्शन हो गया था और दो तीन टेस्ट भी लिखा था डॉक्टर, जो कि सारा टेस्ट हो गया है और एक टेस्ट बाकी है जो कि होगा। और बाबू का ना ये जो इन्फेक्शन हुआ था ना बहुत ज़्यादा था, जो कि अब जो है बिल्कुल कंप्लीट हो गया, थोड़ा बहुत इन्फेक्शन है तो इसलिए डॉक्टर जो है अपने अंडर रख रहा है बच्चे को। और mumpi और बाबू बिल्कुल ठीक ठाक है, ज़्यादा टेंशन की बात नहीं है। आप सबसे हाथ जोड़ के, मतलब आप सबसे रिक्वेस्ट है, mumpi और बाबू के लिए ब्लेसिंग करें, ढेर सारा ब्लेसिंग मांगे गॉड से, और कि जल्दी से mumpi और बाबू पूरा अच्छी तरीके से अच्छा हो जाए और वापस जल्दी से घर आए। राहुल भाई ज़्यादा टेंशन मत लो, हम सब आपके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, आपके बेबी के लिए, आपके mumpi के लिए, कि बहुत जल्द ही अच्छा हो जाए और बहुत जल्द ही घर वापस आ जाए। जो भी थोड़ी बहुत जो भी जल्दी से जांच है जल्दी से कंप्लीट हो जाए और सब कुछ नॉर्मल हो जाए, फिर mumpi और बाबू बहुत जल्दी ही घर आ जाए, हम भगवान से दुआ करेंगे। और बस जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सब mumpi और राहुल भाई की बेबी के लिए सब दुआ करें कि बहुत जल्दी ही अच्छा हो जाए, सब कुछ नॉर्मल हो जाए और खुशी खुशी सारे फैमिली घर में हैप्पी हैप्पी रहे। तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे करती हूँ एंड। राहुल भाई के साथ साथ मेरा भी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू.